भारत में ये वाली जो पद्धति है, इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करके राज्यसभा में लागू किया गया है। कहाँ? राज्यसभा में। राज्यसभा अर्थात विधायिका का दूसरा सदन, संसद भवन का संसद का दूसरा सदन, जिसे हम हाउस ऑफ स्टेट्स या अपर हाउस भी कहते हैं, उसके 250 सदस्य होते हैं और 250 में 238 चुनाव से आते हैं। बाकी 12 को नामजद किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। तो ये 238 लोग जो राज्यसभा में आते हैं वे फर्स्ट पास द पोस्ट प्रणाली से नहीं आते। राज्यसभा के सदस्य समानुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति से आते हैं, यद्यपि इसमें भी थोड़ा सा बदलाव है जो हमने पढ़ा है उसकी तुलना में, और इसीलिए भारत में अपनाई गई इस पद्धति को हम तीसरी चुनावी प्रक्रिया कह सकते हैं समानुपातिक प्रतिनिधित्व के तहत। पहली तो हो गई एकल, दूसरी हो गई समानुपातिक और तीसरी है। राज्यसभा के चुनाव में किस तरह की प्रक्रिया अपनाई गई?
भारतीय संसद प्रणाली में राज्यसभा की भूमिका बेहद ही महत्वपूर्ण है। ऐसे तो राज्यसभा सदस्य का कार्यकाल छह साल का होता है, लेकिन इसके एक तिहाई सदस्य हर दो साल में सेवानिवृत्त हो जाते हैं। इन सीटों को भरने के लिए द्विवार्षिक चुनाव कराए जाते हैं। हमारे संविधान में इसका प्रावधान अनुच्छेद तिरासी एक में किया गया है। इसी के तहत अधिसूचना जारी होने के साथ ही राज्यसभा की 55 सीटों के लिए द्विवार्षिक चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो गई है। अधिसूचना जारी होने के साथ ही इन सीटों के लिए नामांकन की प्रक्रिया 6 मार्च से शुरू हो गई। इन सीटों के लिए 13 मार्च तक नामांकन दाखिल किया जा सकता है। नामांकन पत्रों की जाँच 16 मार्च को होगी। उम्मीदवार 18 मार्च तक नाम वापस ले सकेंगे। इन सीटों के लिए मतदान 26 मार्च को होगा।
पचपन सीटों के लिए सत्रह राज्यों से चुनाव किए जा रहे हैं। जैसा कि हमारे संविधान में प्राविधान है कि जो राज्यसभा मेंबर्स हैं वो हर दो साल में वन थर्ड रिटायर होंगे, लेकिन वो प्रक्रिया जो है थोड़ी डिस्टर्ब हो गई है, क्योंकि बीच बीच में जहाँ भी प्रेसिडेंट रूल अगर किसी स्टेट में हो गया तो वहाँ पे अगर कोई वैकेंसी उस स्टेट से हुई तो चूँकि वहाँ पर उनकी जो है आपकी विधानसभा वो भंग हो चुकी है तो इलेक्शन नहीं हो पाए हैं। इस कारण थोड़ा सा जो शेड्यूल है वो डिस्टर्ब हो गया है सिंस 1967 ऑनवर्ड्स। तो इसलिए अभी पचपन होने हैं, लेकिन जहाँ तक मेरे पास सूचना है इस साल तिहत्तर सीटों के लिए चुनाव होगा साल इस साल के भीतर।
अपने नाम के अनुरूप ही राज्यसभा राज्यों की परिषद है, यानी राज्यसभा के सदस्य राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों के लोगों का प्रतिनिधित्व करते हैं। राज्यसभा अप्रत्यक्ष रूप से जनता का प्रतिनिधित्व करती है, क्योंकि उसका गठन संघ, राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों के अनेक अंगों के रूप में होता है। संविधान के अनुच्छेद 80 चार के मुताबिक राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य अनुपातित पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा करते हैं। इसका मकसद अल्पसंख्यक समुदायों और दलों के लिए प्रतिनिधित्व की व्यवस्था करना है।
ये विशेष प्रक्रिया जो है निर्धारित की गई है अपने आर्टिकल 80 में इसके विषय में चर्चा है कॉन्स्टिट्यूशन के, कि proportional representation by means of single transferable vote. Proportional representation का प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन ये है कि जिस पार्टी को जितने वोट मिलेंगे, जिस पार्टी के कैंडिडेट को जितने वोट मिलेंगे इलेक्शन के टाइम पे, उसके बेसिस पर उसका इलेक्शन होगा। तो जिस पार्टी का जितना किसी विधानसभा में उसकी जितने मेंबर्स हैं, उसके प्रपोर्शन में ही उसको इलेक्ट कर सकते हैं वो, या अगर वो किसी से उनका गठबंधन हो जाता है या कुछ हो जाता है तो उस हिसाब पर बनता है।
संविधान के अनुच्छेद चौरासी में संसद की सदस्यता के लिए अर्हताएँ निर्धारित की गई हैं। राज्यसभा की सदस्यता के लिए किसी व्यक्ति के पास जो योग्यताएँ होनी चाहिए, उनमें उसे भारत का नागरिक होना चाहिए, उसकी आयु कम से कम 30 वर्ष होनी चाहिए और उसके पास ऐसी अन्य अर्हताएँ होनी चाहिए जो संसद द्वारा बनाई गई विधि के अधीन हो। इसके साथ ही संविधान के अनुच्छेद 102 में राज्यसभा के सदस्यों के लिए कुछ निर्हताएँ भी निर्धारित की गई हैं, जैसे वो दिवालिया या पागल घोषित हो, भारत या राज्य सरकार के अधीन किसी लाभ के पद पर हो, उसने स्वेच्छा से विदेशी नागरिकता ले ली हो। संविधान के अनुच्छेद तिरासी एक के तहत राज्यसभा एक स्थायी निकाय है और उसका विघटन नहीं किया जा सकता। इसके सदस्यों का चुनाव छह साल के लिए होता है, लेकिन एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दूसरे साल की समाप्ति पर सेवानिवृत्त हो जाते हैं।
एक तिहाई रिटायर होते हैं। इसका मतलब कि जो भी जिनका भी अब स्थिति ये है कि जब भी छः साल कंप्लीट हो गए, क्योंकि शुरू में जब इलेक्शन हुआ था तब ये बड़ा डिफ़िकल्ट था, कठिन था डिसाइड करना कि हर दो साल में कैसे होगा। तो उस वक्त तो थोड़ा सा एक तरह से ड्रॉ ऑफ लॉट्स से डिसाइड किया गया कि जो लोग इलेक्ट हुए हैं पहली बार उसमें वन थर्ड कौन दो साल चलेंगे, कौन चार साल चलेंगे, कौन छः साल चलेंगे। तो उसके बाद से फिर पहले राउंड के बाद से तो जिनका भी जब छः साल का टर्म ख़त्म होने वाला है, वो उनकी जगह दूसरे चुने जाते हैं।
जहाँ तक राज्यसभा में सीटों की संख्या की बात है तो संविधान की चौथी अनुसूची में राज्यसभा में राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों को स्थानों के आवंटन का प्रावधान है। इसके तहत स्थानों का आवंटन प्रत्येक राज्य की आबादी के आधार पर किया जाता है। यानी राज्यसभा में किस राज्य से कितने सांसद होंगे, ये उस राज्य की जनसंख्या के हिसाब से तय होता है। इस आधार पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह, चंडीगढ़, दादरा और नागर हवेली, दमन और दीव और लक्षद्वीप जैसे कुछ संघ राज्य क्षेत्रों की आबादी इतनी कम है कि राज्यसभा में उनका कोई प्रतिनिधि नहीं है। राज्यों के पुनर्गठन और नए राज्यों के गठन के बाद राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों को आवंटित राज्यसभा में निर्वाचित स्थानों की संख्या साल उन्नीस सौ बावन से लेकर अब तक समय-समय पर बदलती रही है। राज्यसभा का सदस्य चुने जाने के लिए उम्मीदवार को न्यूनतम मान्य वोट मिलने चाहिए और वोटों की गिनती सीटों की संख्या पर निर्भर करती है। राज्यसभा में सदस्यों का चुनाव राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा किया जाता है, जिसमें विधान परिषद के सदस्य वोट नहीं डाल सकते। नामांकन दाखिल करने के लिए न्यूनतम 10 सदस्यों की सहमति जरूरी होती है। सदस्यों का चुनाव एकल हस्तांतरणीय मत के द्वारा निर्धारित कानून से होता है। इसके अनुसार राज्य की कुल विधानसभा सीटों को राज्यसभा की सदस्य संख्या में एक जोड़कर उसे विभाजित किया जाता है और फिर उसमें एक जोड़ दिया जाता है। इसे इस तरह से समझा जा सकता है। मान लीजिए महाराष्ट्र विधानसभा में कुल 288 विधायक हैं और वहां सात राज्यसभा सीट के लिए चुनाव होने हैं, तो सात में से एक जोड़ने पर यह संख्या आठ हो जाती है। अब कुल सदस्य 288 हैं, तो उसे आठ से विभाजित करने पर 36 आता है। फिर इसमें एक जोड़ने पर यह संख्या सैंतीस हो जाती है। यानी महाराष्ट्र से राज्यसभा सांसद बनने के लिए उम्मीदवार को सैंतीस प्राथमिक वोटों की जरूरत होगी।
Single transferable vote. Single transferable vote हुआ माने कि हर एक विधानसभा के सदस्य को एक ही वोट है, लेकिन वो ट्रांसफरेबल है। ट्रांसफरेबल ये है कि जो बैलेट पेपर बनाया जाता है उसमें सभी जो कैंडिडेट कंटेस्ट कर रहे हैं उनके नाम रखे जाते हैं, लेकिन उसमें एक कॉलम होता है प्रेफरेंस का। तो जो भी सदस्य है उसको दिखना पड़ता है हमारी पहली प्रेफरेंस क्या है, दूसरी क्या है, तीसरी क्या है, आई मीन डिपेंडिंग ऑन जितने भी कैंडिडेट हैं। लेकिन ये कब कोई ज़रूरी नहीं है, वो चाहे तो सिर्फ एक लिख के छोड़ दे, लेकिन कम से कम पहली प्रेफरेंस तो उसको अपनी लिखनी ही पड़ेगी। उसके अलावा चाहे तो दो तीन चार पाँच लिखे, चाहे एक दो तीन लिखे, जो भी उसको लिखना है लिख दे।
इसके अलावा वोट डालने वाले विधायकों की प्राथमिकता का भी महत्व है। इसका मतलब है कि मतदान के दौरान हर विधायक से यह पूछा जाता है कि उसकी पहली, दूसरी और तीसरी पसंद का उम्मीदवार कौन है। विधायक वरीयता के अनुसार अपना वोट देते हैं और पहली वरीयता के न्यूनतम वोट जिसे मिल जाते हैं, वो व्यक्ति विजयी माना जाता है। इसके बाद यदि सदस्यों के लिए वोटिंग होती है तो सबसे कम वोट मिलने वाले उम्मीदवार के वोटों को दूसरी वरीयता के अनुसार अन्य उम्मीदवारों को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। यह सिलसिला तब तक चलता है जब तक उम्मीदवार विजय नहीं हो जाएँ। इसलिए चुनाव होने की स्थिति में विधायकों द्वारा अन्य वरीयता के मतों का महत्व बहुत बढ़ जाता है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
समानुपातिक प्रतिनिधित्व का जो तीसरा स्वरूप है, उसको हम भारत में देखते हैं, जैसा मैंने कहा। और वैसे तो ये एक एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के तहत ही आता है, लेकिन थोड़ा सा बदला रूप। हर राज्य को राज्यसभा में सीटों का कोटा दिया गया है। दिया क्या गया है? जनसंख्या के आधार पर हर राज्य को राज्यसभा की कुछ सीटों का कोटा। ये वाला कोटा अलग है, वो मत के कोटों से जिसकी मैं चर्चा कर चुका हूँ, उसे हम अलग से समझेंगे। यहाँ पर हर राज्य का एक एक कोटा है। राज्यों की विधानसभा के सदस्यों द्वारा इन सीटों के लिए चुनाव किया जाता है। उदाहरण के लिए राजस्थान या हरियाणा ले लीजिए। हरियाणा में 90 विधानसभा सीटें हैं। ये विधानसभा के और विधानसभा की 90 सीटें हैं और कोटे के तहत उसे पाँच राज्यसभा की सीटें मिली हैं। कितनी मिली हैं? पाँच। राज्यसभा की कितनी सीटें? पाँच। इन पाँच सदस्यों का चुनाव कौन करता है? केवल और केवल विधानसभा हरियाणा के सदस्य करते हैं, और कोई नहीं। तो हरियाणा विधानसभा में कितने सदस्य हैं? नब्बे। अर्थात ये नब्बे लोग उन पाँच राज्यसभा के सदस्यों का चयन करेंगे जिन्हें राज्यसभा में भेजा जाना है। यहाँ एक चीज और ख्याल रखें, ये पाँचों सदस्यों का चुनाव एक साथ नहीं होता, जैसा कि लोकसभा में होता है, एक साथ पूरे सदन का चुनाव होता है। या तो पाँच वर्ष के कार्यकाल के पूर्ण होने पर और या मध्यावधि चुनाव की स्थिति में पूरे लोकसभा का चुनाव एक साथ होता है।
और कभी-कभी उपचुनाव एक, दो, चार सीटों के लिए होते हैं जो किसी कारण से खाली हो जाते हैं, वो अलग बात है। पर वैसे देखा जाए तो लोकसभा के चुनाव पूरे एक साथ होते हैं, सभी पाँच सीटों के। पर राज्यसभा में ऐसा नहीं होता। राज्यसभा में 238 सीटों का एक तिहाई सीट हर दो वर्ष बाद रिक्त होता है। हर दो वर्ष बाद रिक्त होता है एक तिहाई सीट। मतलब यदि हम 240 सीट माने तो 240 का एक तिहाई कितना हुआ? 80 सीट। 80 सीटें हर दूसरे वर्ष खाली होती हैं। अब ये 80 सीट जो है वो कहाँ की हैं? राज्यसभा के लिए तो केवल राज्यों से आते हैं, हर राज्य का कोटा है। राज्य का कोटा कैसे निर्धारित होता है ये बाद में बताएँगे, पर हर राज्य को का कुछ कोटा है। जैसे मैंने बताया हरियाणा का पाँच, ये 80 में से पाँचों सीटें एक साथ खाली नहीं हुई हरियाणा की। दो वर्ष बाद जो सीट खाली हुई इसमें पाँच में से दो खाली हुई, उसके अगले दो वर्ष बाद पाँच में से एक खाली हुई, उसके अगले वर्ष बाद अगले दो वर्ष बाद पाँच में से फिर दो खाली हुई। इस प्रकार पाँच सीटें रोटेशन में खाली होती हैं, एक साथ नहीं होती। तो दो सीटें खाली हुई, वैकेंट हैं। छत्तीसगढ़ की भी यदि बात लें तो छत्तीसगढ़ का भी एक निर्धारित कोटा है राज्यसभा सदस्यों का। यहाँ की जनसंख्या के आधार पर यदि यहाँ की तीन सीट माने तो जरूरी नहीं कि तीनों सीटें इसी वर्ष खाली हों। इस वर्ष छत्तीसगढ़ से दो लोगों को चुना जाना है राज्यसभा में और उन संभावित लोगों के नाम भी आ गए हैं। और बची दो सीटों में से एक सीट दो वर्ष बाद और फिर एक सीट फिर दो वर्ष बाद, इसके मायने क्या हुए? यदि 2022 में एक सीट भरी गई, उन एक तिहाई सीटें जो खाली हुई थी उसमें, तो ये 2022 वाली सीट एक बार एक बटा तीन, एक बटा तीन, एक बटा तीन करके कब रिक्त होगी अगली बार? एक बटा तीन को तीन बार, यानी दो दो वर्षों का तीन क्रम निकल जाए तो छह वर्ष बाद पुनः वह सीट खाली होती है। अर्थात राज्यसभा का एक सदस्य चयन किए जाने के बाद, चयनित होने के बाद छह साल के लिए राज्यसभा का सदस्य होता है। कितने वर्ष के लिए? छह वर्षों के लिए। जबकि लोकसभा का सदस्य पाँच वर्षों के लिए, उसकी अधिकतम अवधि पाँच वर्ष, राज्यसभा की अधिकतम अवधि छह वर्ष।
अब मैंने आपको बताया, लोकसभा में पाँच वर्ष बाद चुनाव होते हैं और पूरी सभा के होते हैं एक साथ। राज्यसभा में एक तिहाई खाली होती है, उसके बाद फिर एक तिहाई सीट दो वर्ष बाद, फिर एक तिहाई सीट दो वर्ष बाद। इसका मतलब राज्यसभा में कभी भी एक साथ चुनाव नहीं होते। इसका मतलब राज्यसभा कभी भी एक साथ खाली नहीं होती। एक तिहाई सीट खाली होती है, लगभग 80 सीटें खाली होंगी। फिर उसके दो वर्ष बाद फिर 80 सीटें, फिर दो वर्ष बाद फिर 80 सीटें। तो इसीलिए कहते हैं राज्यसभा जो है कभी भंग नहीं होती, स्थायी रहती है। उसके एक तिहाई सदस्य बदलते रहते हैं, लेकिन दो तिहाई बने रहते हैं। उन दो तिहाई में एक तिहाई दो वर्ष का कार्यकाल पूरा कर चुके होते हैं, बचे दो तिहाई फिर दो वर्ष का कार्यकाल चार वर्ष का पूरा कर चुके होते हैं, आदि आदि। खैर, इसके बारे में हम विधायिका में और विस्तार से समझेंगे, पर यहाँ इतना जानना आपको जरूरी था कि राज्यसभा के चुनाव में ये वाली पद्धति अपनाई जाती है और राज्य को कोटा मिला हुआ है। राज्यों की विधानसभा के सदस्यों द्वारा ही राज्यसभा के लिए सदस्यों का चुनाव किया जाता है। बिल्कुल स्पष्ट हो गया। इसमें राज्य के केवल विधायक जो होते हैं वो मतदान करते हैं। मतदाता चुनाव में खड़े होते हैं या चुनाव में खड़े होने वाले उम्मीदवारों की सूची देखते हैं। जो मतदाता है वो मतदाता यानी उस राज्य की विधानसभा के सदस्य, ये बात साफ रखें, मैं राज्यसभा के चुनाव की बात कर रहा हूं, जहां पर और केवल वहीं पर समानुपातिक या ये वाली चुनावी पद्धति अपनाई गई है। तो मतदाता जो वहाँ के राज्य का विधानसभा का सदस्य है वो सभी प्रत्याशियों को अपनी पसंद के अनुसार एक वरीयता क्रम देता है, एक वरीयता क्रम में आ, मत देता है। पहली पसंद, दूसरी पसंद, तीसरी पसंद, चौथी पसंद, ऐसा करते हुए वो जितनी पसंद देना चाहे दे देता है और वो वरीयता बताती है। पहली पसंद, फर्स्ट प्रायोरिटी, फर्स्ट प्रेफरेंस, ऐसा वहाँ के सभी विधानसभा के सदस्य करेंगे। जीतने के लिए प्रत्याशी को एक कोटा लेने की जरूरत होती है, मैंने बताया था। और यदि कोटे से ज़्यादा मत मिल गए तो वो अतिरिक्त मत दूसरे को ट्रांसफ़र हो जाता है, ऐसा मैंने बताया था। तो वो कोटा क्या है, कोटे को कैसे प्राप्त करेगा या कोटा है क्या? कोटा मतलब कुल मतदान, जितने वोट हुए, जितने वोट डाले गए, बटा कुल उम्मीदवार, विजयी उम्मीदवार।
कुल मतदान बटा कुल विजयी उम्मीदवार धन एक, और इस पूरे को ब्रैकेट में करके फिर धन एक। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि कुल मतदानों की संख्या, मैंने शुरू में ही बताया था कि इस चुनाव की एक दिक्कत यह है कि इसमें हमें तुरंत मालूम करना चाहिए सबसे पहले कि कुल कितने मत पड़े। तो कुल कितने मत पड़े उनकी संख्या, कुल कितने विजयी उम्मीदवार होंगे, धन एक, और फिर पूरे को ब्रैकेट में एक। उदाहरण के लिए यदि राजस्थान की हम बात करें तो राजस्थान के 200 विधायकों को चार राज्यसभा सदस्य चुनने होते हैं उस वर्ष। कल्पना करिए 2022 में 200 विधायकों को राज्यसभा के लिए चार सदस्य चुनने हैं। वैसे राजस्थान को आठ सीटें मिली हैं, आठ वैकेंस, आठ राज्यसभा की सीटें हैं, लेकिन इस साल चार सीटों में वैकेंसी हुई तो चार चुनने हैं। तो विजयी उम्मीदवार को कितने वोट चाहिए होंगे? विजयी उम्मीदवार को कितने वोट चाहिए होंगे, अर्थात विजयी होने के लिए कितना कोटा निर्धारित किया है। तो कोटा अब कैसे बनेगा? यदि 200 विधानसभा विधानसभा के सदस्य हैं और यदि चार उम्मीदवार चुनने हैं तो 200 बटा चार प्लस एक और फिर प्लस एक इज इक्वल टू 200 बटा पाँच प्लस एक इज इक्वल टू चालीस प्लस एक बराबर इकतालीस। ये राजस्थान के कल्पना कल्पना के आधार पर 200 मतदाता हैं, विधानसभा सदस्य और चार सीटें हैं, उसको लेकर ये गुणा किया गया। तो ऐसी स्थिति में विजयी होने के लिए चार, विजयी होने के लिए इकतालीस वोट चाहिए। इकतालीस वोट का कोटा पहली पसंद के रूप में जो पालेगा वो विजयी घोषित। जितने लोग पालेंगे अधिकतम चार लोग विजयी घोषित होंगे और चार से ज़्यादा लोग पा नहीं सकते। अब यहाँ पर कुछ और आपको समझने की ज़रूरत है। कोटा 41 का पूरा करने पर विजयी घोषित होगा। जब मतगणना होती है तो उम्मीदवार को प्राप्त प्रथम वरीयता के आधार पर वोट गिना जाता है। पहली वरीयता में इस उम्मीदवार को कितने वोट मिले और जिस उम्मीदवार को पहली वरीयता के आधार पर 41 वोट मिले वह विजयी। प्रथम वरीयता वोटों की गणना के बाद यदि प्रत्याशियों की वांछित संख्या वोटों का कोटा नहीं पा पाती तब क्या होगा? कल्पना करिए इकतालीस नहीं मिला किसी को भी, तब क्या होगा? पुनः मतगणना होगी। लेकिन मतगणना होगी, मतदान नहीं होगा। लोकसभा में ऐसी एक स्थिति आती जब मतदान होता है, पुनर्मतदान। यहाँ पे मतदान नहीं होता, मतगणना होती है। ऐसे प्रत्याशी को मतगणना से निकाल दिया जाता है, निकाल दिया जाता है, मतगणना से निकाल दिया जाता है, जिसे प्रथम वरीयता वाले सबसे कम वोट मिले। बहुत ज़रूरी पॉइंट है ये। सबसे कम प्रथम वरीयता पाने वाले उम्मीदवार, सबसे कम मत पाने वाले नहीं, सबसे कम प्रथम वरीयता पाने वाले उम्मीदवार का नाम हटा दिया जाता है उस सूची से, और उसके जो मत हैं उसको स्थानांतरित किया जाता है, मत हस्तांतरण किया जाता है, उसके वोटों को अन्य प्रत्याशियों में बांट दिया जाता है। और कैसे बांटा जाता है? ऐसा नहीं कि चार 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 बराबर उसका बांट दिया, ऐसा नहीं होता। ऐसा करने में प्रत्येक मतपत्र पर जो द्वितीय वरीयता प्राप्त है उसको वो मत दे दिया जाता है। समझ गए? जो द्वितीय वरीयता प्राप्त कैंडिडेट है उसको वो वाला मत चला जाएगा। तो ऐसा करने में प्रत्येक मत पर अंकित द्वितीय वरीयता प्राप्त वाले प्रत्याशी को ये मत स्थानांतरित, और इस प्रक्रिया को तब तक जारी रखते हैं, ये स्थानांतरण की प्रक्रिया को, जब तक कि कोटे वाली संख्या कोई कैंडिडेट प्राप्त न कर ले। जैसे ही किसी कैंडिडेट ने 41 की संख्या प्राप्त की, वो विजयी घोषित। तो ये कोटा अर्थात वांछित संख्या, वांछित संख्या यानी 41। और कब तक चलेगी ये प्रक्रिया? जब तक कि चार कैंडिडेट्स इकतालीस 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 ना पालें, तब तक वो ट्रांसफर होते रहेंगे वोट। पहली बार पहले इकतालीस के लिए का कोटा पाने के लिए, दूसरी बार दूसरे इकतालीस का कोटा आदि आदि। लेकिन मतगणना, मतदान एक ही बार होगा, मतदान एक ही बार होगा। तो इस प्रक्रिया को, ट्रांसफर करने की प्रक्रिया को तब तक जारी रखा जाता है जब तक वांछित संख्या अर्थात चार पोस्ट जो हैं खाली हैं, चार के बराबर प्रत्याशियों को विजयी घोषित नहीं किया जाता। ये कहलाता है सम समानुपातिक। इसीलिए अब आप समझ होंगे ये जटिलता है, इसमें कॉम्प्लेक्सिटी है।
निश्चित मत या कोटा कैसे? निश्चित मत का अभिप्राय है मतों की वो संख्या, कोटे का मीनिंग क्या है? कोटे का अर्थ है मतों की वो संख्या जो उम्मीदवारों को विजयी घोषित करने के लिए आवश्यक है। जैसे ऊपर के उदाहरण में मैंने बताया था इकतालीस की वो संख्या, वो मैजिक अंक इकतालीस, केवल राजस्थान के लिए इकतालीस, ऐसा नहीं पूरे देश के अलग अलग विधानसभाओं में अलग अलग विधानसभाओं से राज्यसभा को भेजे वह इकतालीस है ना, इकतालीस केवल राजस्थान के लिए। ये संख्या हर जगह अलग अलग होगी क्योंकि राज्यसभा के क्योंकि विधानसभा के सदस्यों की संख्या अलग होगी, जो पोस्ट खाली हैं, सीटें खाली हैं, उनकी संख्या अलग होगी। तो आप ये फॉर्मूले के बल पर अलग अलग राज्यों की अलग अलग राज्यसभा के कोटे की संख्या पता लगा सकते हैं। तो हम ये समझ गए कि कोटे का अर्थ है मतों की वह निश्चित संख्या जो उम्मीदवारों को निर्वाचित घोषित करने के लिए आवश्यक है। अर्थात इस प्रणाली में उम्मीदवार को विजयी जीतने के लिए केवल सामान्य बहुमत नहीं चाहिए, जैसा फर्स्ट पास द पोस्ट में होता है कि बहुमत मिला, सबसे ज़्यादा मत मिले तो विजयी हुए, नहीं, सबसे ज़्यादा मत तो मिले हों लेकिन वो भी प्रथम पसंद के मत हों और उनकी संख्या कोटे को छूती हुई हो या उससे ज़्यादा हो, ये शर्तें पूरी होनी चाहिए। सबसे ज़्यादा मत पहली पसंद के मिले हों। फिर मत दूसरी शर्त है पहली पसंद के मत सबसे ज़्यादा, उसके बाद पहली पसंद के मत को पाने का जो कोटा निर्धारित हुआ है इस फॉर्मूले के तहत उस कोटे को छूना और तब जाकर वो विजयी घोषित होता है। इसका मतलब ये हुआ कि इस प्रणाली में उम्मीदवार को केवल बहुमत ही नहीं चाहिए होता है, बल्कि विजयी होने के लिए ये भी आवश्यक है कि वो न्यूनतम जो कोटा है उस संख्या को पाए। तो डबल दो शर्तें हैं इसमें विजयी होने की। पहले यह निश्चित संख्या जो थी वो टॉमस हेयर के अनुसार कुछ अलग फॉर्मूले से थी, जिनका मैंने पहले जिक्र किया है, टॉमस एयर। तो उनकी क्या पद्धति थी, टॉमस एयर ने क्या फॉर्मूला निकाला था जिसके आधार पर कोटा तय होता था? कोटा तय करने के लिए जो फॉर्मूला है उसको वैसे तो मैंने पूर्व में बताया है, पर यहाँ पर आपको बता दें कि उनका फॉर्मूला क्या था। कुल डाले गए मतों की संख्या, ये पहली वाली स्थिति में भी लागू थी। उसके बाद बटे निर्वाचित होने वाले प्रतिनिधियों की संख्या, वो बात भी वैसे ही है। बस इतने में जो निकल जाए वही कोटा। लेकिन बाद में क्या जोड़ा गया, अर्थात टॉमस हेयर के सिस्टम में यदि निर्वाचन क्षेत्र में एक लाख पचास हज़ार वोट पड़े और वहाँ पाँच प्रतिनिधियों को चुना जाना है तो कोटा कैसे निकलेगा? एक लाख पचास हज़ार बटे पाँच अर्थात तीस हज़ार। यानी तीस हज़ार मत मिलने वाला, मत पाने वाला उम्मीदवार विजयी। बड़ा सिंपल फॉर्मूला। ये न्यूनतम कोटा हो गया।